हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। तो आज हम आपके लिए एक और property लेके आए हैं जो कि हमारी D L F phase one में है और कॉर्नर की ये property है। इसकी फेसिंग जो है वो है साउथ वेस्ट एंड इसका मैं आपको बताऊं तो इसके सामने आपकी बारह मीटर की रोड आ जाती है एंड टू साइड ओपन है ये। और इसमें हमारा जो floor अवेलेबल है वो है टॉप floor विद terrace. इसमें जो है हमारा थ्री बी एच के बना हुआ है एंड बहुत ही अच्छा काम करवाया हुआ है builder ने। तो चलिए आज की property अब मैं आपको दिखाता हूँ। बाकी आगे बढ़ने से पहले आपको पता ही है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और चलिए आज की property दिखाता हूँ, बाकी बात property दिखाते हुए करेंगे। ये देख सकते हैं हमारी फ्रंट प्रोफाइल है बिल्डिंग की।
बाकी यहाँ पे आपको सामने जो है लोहे का गेट मिल जाता है, ये देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको हिकविजन का सिक्योरिटी कैमरा मिल जाता है, डोर फोन। और ये सामने हमारी बारह मीटर रोड आ जाती है यहाँ पे, और उस साइड पे जो है आपका नौ मीटर की रोड आ जाती है। कॉर्नर की ये property है। तो बाकी ये देखिए ऐसी कुछ फिनिश यहाँ मिल जाती है। और ये हमारा पार्किंग एरिया आ जाता है। यहाँ पे कॉब लाइट्स मिल जाती है हमें। और ये सामने का जो पूरा है ये एरिया हमारा टॉप floor विद terrace के साथ पार्किंग एरिया मिलता है। तो चलिए आपको पीछे की साइड लेके चलता हूँ। बाकी ये गेट है यहाँ पे, ये हमारा पीछे वाला गेट है जो साइड वाली लेन से आता है। और इस साइड पे जो है हमारा सर्वेंट रूम आ जाते हैं। ये देखिए इस साइड पे सारे सर्वेंट रूम आ जाते हैं हर floor के। और ये हमारा पीछे का एरिया है, ये भी मैं दिखा देता हूँ एक सेकंड। ये देखिए पीछे से कुछ ऐसी दिखती है हमारी बिल्डिंग। तो चलिए आपको अब मैं लिफ्ट लॉबी की तरफ लेके चलता हूँ। इस साइड पे हमारी लिफ्ट लॉबी आ जाती है। देखिए ये लिफ्ट आ जाती है यहाँ पे शिंडलर की। तो चलिए टॉप floor पे चलते हैं। बाकी ये देखिए शिंडलर की लिफ्ट है यहाँ पे। और अब हम हमारे floor पे चलते हैं। बाकी आपको मैं बता दूं ये जो हमारी Qutab Plaza के बहुत ज़्यादा पास है। तो एंटर करते हैं अब यहाँ से। ये देखिए कुछ ऐसा डिज़ाइन जो है गेट पे मिल जाता है। काफ़ी हैवी डोर लगा हुआ है यहाँ पे। And this is our home. तो चलिए यहीं से शुरुआत करते हैं हमारे ड्राइंग एरिया से।
नीचे जो आपको वाइट इटालियन मार्बल मिल जाता है एंड ऊपर ए सी की फिटिंग मिल जाती है, ये देखिए यहाँ पे। And beautiful L E D lights in the ceiling. और ये हमारी फ्रंट बालकनी आ जाती है यहाँ पे। ये देखिए कितनी ज़्यादा ग्रीनरी मिल जाती है यहाँ पे आपको इस एरिया में। और मौसम तो आप देख ही सकते हैं कितना सुहाना मौसम हो रखा है। और ये हमारी बाकी की बालकनी आ जाती है सामने, आपको मैं दिखा देता हूँ एक सेकंड। यहाँ पे टैप मिल जाती है और घर के आसपास सारा जो है बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है। आप ये यहाँ पे भी देख सकते हैं। ये मैंने अभी रोड दिखाई थी, ये दिखाई थी, कॉर्नर की property है ये। तो ये था हमारा ड्राइंग एरिया। चलिए आपको अब मैं हमारे पाउडर रूम की तरफ लेके चलता हूँ। इस साइड पे हमारा पाउडर रूम आ जाता है। ये काफ़ी बड़ा राउंड मिरर लगा हुआ है सामने। और बाकी कुछ ऐसी फिनिश जो है हमें, ये देखिए ऐसी फिनिश वॉल पे मिल जाती है। और यहाँ पे आपको जैगवार की फिटिंग मिल जाती है, ये देखिए काफ़ी ह्यूज साइज़ है पाउडर रूम का भी। तो चलिए अब मैं आपको हमारे डाइनिंग एरिया की तरफ लेके चलता हूँ, पर उससे पहले दिखा दूँ यहाँ पे हमारा मंदिर के लिए स्पेस दी हुई है ये पूरी, या फिर आप जैसे इस एरिया को यूटिलाइज़ करना चाहे कर सकते हैं। इस साइड पे हमारी किचन आ जाती है, ये देखिए यहाँ पे आपको कैफ की चिमनी मिल जाती है। और एक सेकंड मैं ये ड्रॉर खोल के दिखा देता हूँ स्टोरेज स्पेस का। यहाँ पे आपको हेटिक की फिटिंग मिल जाती है। बाकी एक सेकंड, और इस साइड से ये देखिए यहाँ पे आपको माइक्रोवेव एंड ओ टी जी के लिए स्पेस मिल जाती है और विंडो मिल जाती है वेंटिलेशन के लिए। एंड इस साइड पे हमारा वेट एरिया आ जाता है पूरा। ऊपर गीज़र मिल जाता है आपको। और यहाँ पे ये देखिए डबल बोल सिंक मिल जाती है आपको। तो ये थी हमारी किचन।
अब मैं आपको जो है ये हमारा डाइनिंग एरिया दिखा देता हूँ। ये देखिए लाइट्स कितनी सुंदर लग रही हैं यहाँ पे। और ये बेसिकली हमारा पूरा जो है डाइनिंग एरिया आ जाता है यहाँ पे। ऊपर एसी की फिटिंग मिल जाती है और इस साइड पे हमारी बालकनी आ जाती है। दिखाता हूँ अब, देखिए बहुत ग्रीनरी मिल जाती है आपको यहाँ पे। एंड यहाँ पे टैप मिल जाती है। ये देखिए कितनी ग्रीनरी है इस एरिया में। तो चलिए आपको अब मैं फर्स्ट बेडरूम की तरफ लेके चलता हूँ हमारे। ये देखिए यहाँ पे एसी की फिटिंग मिल जाती है आपको और इस साइड पे हमारा वार्डरोब आ जाती है और वॉशरूम आ जाता है। ये खोल के दिखा देता हूँ एक सेकेंड। ये देखिए सेम वार्डरोब्स यहाँ पे मिल जाती हैं आपको बाकी भी। और ये हमारा अब वॉशरूम आ जाता है यहाँ पे। ये देखिए सामने ग्लास पार्टीशन के साथ शावर एरिया एंड यहाँ पे आपको जैगवार की फिटिंग मिल जाती है। और एक और चीज़ दिखाता हूँ, रुकिए। ये वाइट कलर की फिनिश जो है हमें यहाँ पे वॉल पे मिल जाती है। बाकी नीचे स्टोरेज स्पेस भी मिलती है हमें। तो ये था हमारा वॉशरूम और ड्रेसअप एरिया। अब पीछे की बालकनी दिखा देता हूँ मैं आपको। आपको चारों तरफ से सिर्फ और सिर्फ ग्रीनरी दिखेगी यहाँ पे और कुछ नहीं दिखेगा, जो कि आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इतना पोल्यूशन होते हुए। और यहाँ पे आपको टैप मिल जाती है एंड ये देखिए कितनी बड़ी बालकनी मिल जाती है आपको पीछे की यहाँ पे। तो ये था हमारा फर्स्ट बेडरूम। अब मैं आपको जो है हमारे सेकंड बेडरूम की तरफ लेके चलता हूँ। देखिए ऊपर सीलिंग में लाइट्स बाहर से ही दिख रही हैं, कितनी सुंदर लग रही हैं। और आपको यहाँ पे जो है एसी की फिटिंग मिल जाती है, मतलब एसी मिल जाता है। और पीछे की ये सेम बालकनी आ जाती है। और यहाँ पे आपका dress up area, wardrobe and washroom आ जाता है।
ये देखिए कितने अच्छे कलर कॉम्बिनेशन में जो है वार्डरोब बना रखी है। खोल के दिखा देता हूँ मैं, इसे बंद कर देते हैं आप। सेम वार्डरोब आपको यहाँ पे मिल जाती है। ये देखिए ये वॉशरूम आ जाता है अब हमारा। Beautiful work done. And यहाँ पे कुछ ऐसी फिनिश जो हमें वॉल्स पे मिल जाती है। और यहाँ पे ये देखिए जैगवार की फिटिंग मिल जाती है आपको। यहाँ पे नीचे स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। बाकी ये देखिए ग्लास पार्टीशन के साथ शावर एरिया आ जाता है हमारा। ब्यूटीफुल वॉशरूम, ऊपर आपका शावर एरिया के लिए वो आ जाता है रेन शावर। तो ये था हमारा सेकंड बेडरूम। अब मैं आपको जो है हमारे थर्ड बेडरूम की तरफ लेके चलता हूँ। बाकी ये यहाँ पे स्टोर रूम टाइप में आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये जो है हमारा इस साइड पे थर्ड बेडरूम आ जाता है। फ्रंट बालकनी से कनेक्टेड है ये वाला रूम। यहाँ पे ए सी मिल जाता है आपको। और नीचे आपका सारा जो है इटालियन वाइट कॉम्बिनेशन जो कर रखा है ना, वॉल्स पे भी वाइट, नीचे फ्लोरिंग में भी वाइट एंड सामने वाली बालकनी आ जाती है। तो बहुत एलिगेंट लग रही है वो चीज़। बाकी हर इंसान का अलग अलग टेस्ट होता है, मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। तो ये देखिए अब वार्डरोब खोल के दिखा देता हूँ इसकी मैं, एक और खोल देता हूँ, एक सेकेंड। ये देखिए, और इस साइड पे हमारा वॉशरूम आ जाता है। ब्यूटीफुल वॉशरूम, ग्लास का गेट मिल जाता है वॉशरूम में आपको। और कुछ ऐसे कलर कॉम्बिनेशन में जो फिनिश की हुई है, बेहतरीन लग रही है। एंड यहाँ पे आपको ये देख सकते हैं ग्लोसेरा की फिटिंग मिल जाती है। Beautiful colour combination the washroom. और यहाँ पे आपको ग्लास पार्टीशन के साथ शावर एरिया आ जाता है।
बाकी इसका प्राइस जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और बाकी अब आपको मैं terrace दिखा देता हूँ। So this is our terrace. बाकी यहाँ पे ये आपका वाटर टैंक के लिए अलग से स्टेयर्स दी हुई हैं और ये हमारी अब terrace आ जाती है। ये देखिए सीटिंग एरिया की यहाँ पे अभी कंप्लीशन होनी है, बहुत अच्छी लगेगी terrace यहाँ पे, थोड़ा सा काम रह रखा है बस। बाकी आप सिर्फ ग्रीनरी एंड व्यू एंजॉय कीजिए यहाँ से, जो हमें बिल्डिंग के टॉप floor के साथ मिलता है। सोचिए शाम को आप यहाँ पे हॉट कॉफ़ी लेके बैठे हैं या फिर आप एंजॉय कर रहे हो शाम को, कितनी अच्छी फील आएगी यहाँ पे। ये हमारा बार टॉप आ जाता है यहाँ पे, ये देखिए ब्यूटीफुल वेदर। ये देखिए चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ ग्रीनरी दिखेगी आपको और कुछ नहीं दिखेगा। तो अब मैं अपनी वीडियो जो है यहीं पे ख़त्म करता हूँ। Thank you guys for watching this video. Please video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं उसी चीज़ के लिए। आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो मैंने नीचे मेरा नंबर जो है मेंशन कर दिया है, उस पर आप कॉल या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं। बाकी अगर मैं कभी आंसर नहीं कर पाता हूँ तो I assure you you will get a call back. So thank you guys, thank you so much.